नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के वीडियो में हम देखेंगे कि one room wiring labour plus material charge, यानी कि एक रूम में वायरिंग करने का लेबर प्लस मटेरियल सहित कुल कितना खर्चा लग जाएगा। तो एक 10 बाई 10 के रूम में वायरिंग करने पर कुल कितना पैसा लगा उसको मैंने अपनी कॉपी पर नोट कर लिया है। तो चलिए हम आपको एक एक करके दिखाते हैं कि लेबर प्लस मटेरियल पर कुल कितना खर्चा हो गया। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं कि ये हमारा 10 बाई 10 का रूम है और रूम के सीलिंग में यानी कि छत के ऊपर कुछ इस तरीके से एक फैन बॉक्स लगाया गया। तो यदि हम इस फैन बॉक्स के प्राइस की बात करें तो एक फैन बॉक्स का जो प्राइस है वो नाइन्टी रुपये हो गया, यानी कि नब्बे रुपये का हमारा एक फैन बॉक्स पड़ा। फैन बॉक्स लगाने के बाद इसी फैन बॉक्स में एक फैन यानी कि पंखा लगेगा। तो यदि हम एक नॉर्मल फैन के प्राइस की बात करें तो फिफ्टीन हंड्रेड यानी कि पंद्रह सौ रुपये में आपको एक अच्छा खासा पंखा मिल जाएगा। फैन के बाद यदि हम light box यानी कि लाइट के जंक्शन की बात करें तो 10 बाई 10 के रूम में एक लाइट यहाँ पर लगी है और दूसरी इस तरफ लगी है। तो एक लाइट के यदि हम जंक्शन की बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो हम लाइट जंक्शन की बात कर रहे हैं उसमें पूरे सेट की बात हो रही है। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि पूरा सेट लगा हुआ है, केवल यहाँ पर बल्ब लगाना है। तो लाइट का एक पूरा जंक्शन बनाने में नॉर्मली 90 यानी कि 90 रुपए के आसपास का खर्च हो जाता है। तो इस रूम में टोटल दो लाइटें हैं और एक लाइट जंक्शन का टोटल 90 यानी कि 90 रुपए हो रहा है। तो दो लाइट का 180 यानी कि 180 रुपए हो जाएगा। तो चलिए हम यहाँ पर 180 रुपए लिख लेते हैं। लाइट जंक्शन के बाद यदि हम लाइट की बात करें तो इस रूम में टोटल दो लाइटें लगी हैं और एक 20 वाट के लाइट का जो प्राइस होता है वो लगभग 200 रुपये होता है। तो दो लाइट का 400 रुपये हो गया। तो दो लाइट का 400 रुपये हम ऐड कर देते हैं। light box के बाद यदि हम पाइप की बात करें तो आप देख सकते हैं कि वायरिंग करते समय कुछ इस तरीके से पाइप लगाई जाती है। तो इस 10 बाई 10 के रूम में यदि हम टोटल पाइप ऐड करते हैं तो टोटल 17 यानी कि 17 फीट पाइप लगी हुई है। एग्जाम्पल की बात करें तो आप देख सकते हैं कि स्लैब यानी कि छत में 5 फीट पाइप इधर लगी है और 5 फीट की पाइप इधर लगी है। ये आपका टोटल 10 फीट हो गया। छत के बाद यदि हम दीवार की बात करें तो आप देख सकते हैं कि ऊपर से लेकर बिल्कुल नीचे तक जहां तक लास्ट बोर्ड लगा है, यदि हम वहां तक की दूरी की बात करें तो 6 फीट हो गया। तो 6 फीट टोटल पाइप यहाँ की हो गई। और यदि हम दूसरे तरफ वाली लाइट की बात करें तो लाइट को स्लैब यानी कि छत से 1 फीट नीचे रखा गया है, तो 1 फीट की पाइप वहां पर भी लगी है। तो टोटल करने के बाद 17 यानी कि 17 फीट पाइप लग गई और 1 फीट पाइप का रेट मार्केट में 9 रुपये है। तो 17 फीट पाइप का एक सौ तिरपन यानी कि 153 रुपये हो जाएगा।
तो टोटल 153 रुपए की पाइप हो जाएगी। पाइप के बाद यदि हम electric board की बात करें तो इस रूम में टोटल दो बोर्ड लगाए गए हैं। आप देख सकते हैं कि एक बड़ा बोर्ड है और इसी बोर्ड के नीचे एक छोटा बोर्ड है। तो सबसे पहले यदि हम बोर्ड के बॉक्स की बात करें तो ऊपर वाला जो बोर्ड का बॉक्स है जो कि दीवार में लगा हुआ है, यदि हम केवल और केवल बोर्ड बॉक्स की बात करें तो बड़े वाले बोर्ड का टोटल हंड्रेड रुपये होता है। और यदि हम छोटे वाले बोर्ड के बॉक्स की बात करें तो केवल बॉक्स का यहाँ पर सिक्सटी यानी कि साठ रुपये हो गया। तो दोनों बोर्ड बॉक्स का वन हंड्रेड सिक्सटी यानी कि एक सौ साठ रुपये हो गया। बोर्ड बॉक्स के बाद आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से बोर्ड के ऊपर बटन वगैरह लगाई जाती हैं। तो बड़े वाले बोर्ड पर आप कुछ इस तरीके से जब बटन, स्विच और इसके साथ साथ फैन कंट्रोलर लगाएंगे तो टोटल आपको 650 यानी कि साढ़े छः सौ का पड़ जाएगा। और यदि हम छोटे वाले बोर्ड की बात करें तो आप देख सकते हैं कि छोटा वाला बोर्ड कुछ इस तरीके से होगा। और छोटे वाले बोर्ड पर जब आप बटन लगाएंगे उसका प्राइस, केवल बटन लगाने का प्राइस 250 रुपये हो जाएगा। electric board के बाद यदि हम वायर की बात करें तो फैन, दो लाइट और इसके साथ साथ दो बोर्ड में कनेक्शन करने पर 38 फीट वायर लग जाएगा, यानी कि 38 फीट वायर लग जाएगा। तो वायर का आप थोड़ा समझिएगा कि मार्केट में जो वायर आते हैं वो सिंगल पीस आते हैं और इस वायर को लगाने के लिए इसको डबल किया जाता है, यानी कि मार्केट में आपको कुछ इस तरीके से सिंगल वायर मिलेगा और जब आप इसकी वायरिंग करेंगे तो इसको डबल करके यानी कि कुछ इस तरीके से करके लगाना पड़ेगा। तो यदि वायर लगाने की टोटल दूरी जो है 38 फीट हो रही है तो इसका डबल वायर आपको लेना पड़ेगा। तो यदि हम 38 का डबल करते हैं तो 76 फीट हो गया, यानी कि यदि हम सिंगल वायर की बात करें तो 76 फीट यदि हम वायर लेंगे तो उसको हम डबल करके 38 फीट बना लेंगे। और यदि हम वायर के रेट की बात करें तो इस समय आपको फोर रुपये फीट के हिसाब से वायर मिल जाएगा। तो फोर रुपये रनिंग फीट के हिसाब से यदि हम 76 फीट वायर के प्राइस की बात करें तो थ्री हंड्रेड, थ्री हंड्रेड फोर रुपये हो गया, यानी कि तीन सौ चार रुपये का आपका वायर लग गया। वायर के बाद यदि हम लेबर चार्ज की बात करें तो केवल एक रूम का वायरिंग करने में जो लेबर चार्ज होगा वो बोर्ड के पॉइंट के हिसाब से लिया जाएगा। एग्जाम्पल की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि सबसे पहले हमने तीन स्विच लिया है, तो तीनों स्विच का थ्री हंड्रेड रुपये हो गया, यानी कि एक स्विच का हंड्रेड रुपये चार्ज लिया जाता है। तो तीनों स्विच का थ्री हंड्रेड हो गया। स्विच के बाद आप देख सकते हैं कि फैन का कंट्रोलर है और फैन का एक स्विच है। तो फैन का एक कंप्लीट कनेक्शन करने में टू हंड्रेड रुपये लग जाता है। फैन के बाद यदि हम नीचे की बात करें तो आप देख सकते हैं कि नीचे हमारा दो सॉकेट है और दोनों सॉकेट को कंट्रोल करने के लिए दो स्विच है। तो एक सॉकेट का टू हंड्रेड होता है तो दो सॉकेट का फोर हंड्रेड रुपये हो गया। बड़े बोर्ड के बाद यदि हम छोटे बोर्ड की बात करें तो इस बोर्ड में आपका एक स्विच है और एक सॉकेट है, तो इन दोनों का टू हंड्रेड रुपये हो गया। तो इन सब का टोटल करने के बाद हमें लेबर चार्ज पता चल जाएगा। तो चलिए हम टोटल कर लेते हैं। तो टोटल करने के बाद ग्यारह सौ रुपये आ गया, यानी कि लेबर चार्ज हमारा ग्यारह सौ रुपये हो गया। आपके एरिया में लेबर चार्ज क्या चल रहा है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर से ज़रूर बताइएगा। तो चलिए अब हम fan box, light pipe, electric board, wiring और लेबर चार्ज का टोटल करके देखते हैं कि कुल कितना पैसा हो गया। तो टोटल करने के बाद आप देख सकते हैं कि four thousand six hundred ninety seven रुपये हो गया, यानी कि चार हज़ार छः सौ सत्तानवे रुपये का खर्च हो गया। यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। और यदि आप घर का नक्शा बनवाना चाहते हैं तो आप हमारी कंसल्टेंसी में कांटेक्ट करके घर का नक्शा बनवा सकते हैं। कंसल्टेंसी का जो कॉन्टैक्ट नंबर है वो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और यदि आपका कोई पर्सनल क्वेश्चन है तो आप हमें इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अपना ख्याल रखिए और अपने मम्मी पापा का अपने से भी ज़्यादा ख्याल रखिए। इसी भाव के साथ आप सभी से विदा लेते हैं। धन्यवाद।